लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। समर्थन चैनल at the rate Thuniel dot podcast लोग। बन-चा वियतनामी स्ट्रीट फूड है। हेलो, हर कोई जो McDonield's पॉडकास्ट सुनना चाहता है, ईस्टर अवकाश से पहले भोजन के आनंद के बारे में। आज सूरज की किरणें ईस्टर की छुट्टी से पहले आ रही हैं, इसलिए मैं कटार या ग्रिलिंग के बारे में सोच रहा हूँ। मुझे बन-चा की याद आती है, यह वियतनाम में वियतनामी स्ट्रेट फूड है। दोपहर के भोजन के समय हनोई की सड़कों पर ग्रिल्ड पोर्क और स्वादिष्ट मीठी और खट्टी चटनी की महक आती है। फिर यह बन-चा है। ईस्टर के समय गर्मियों के सबसे अच्छे बारबेक्यू क्यों नहीं पकाते? बन-चा एक विशिष्ट हनोई व्यंजन है। उत्कृष्ट नाश्ते के सूप फो के बाद यह विश्व प्रसिद्ध और सबसे प्रसिद्ध वियतनामी व्यंजन भी है, जो यूरोप में एक शुद्ध प्रवृत्ति का व्यंजन बन गया है। वियतनामी बारबेक्यूइंग में अच्छे हैं और इस व्यंजन में ग्रिल्ड पोर्क दो तरह से होते हैं, नूडल्स और एक विनेगर सॉर डिप। दोपहर के भोजन के लिए बारबेक्यू बन-चा। यदि आप हनोई में हैं, तो सड़क पर बिक्री के लिए बन-चा होने पर आप इसे सूंघ सकते हैं। यह क्लासिक स्ट्रीट फूड है और पोर्क को छोटी-छोटी आग पर ग्रिल किया जाता है। आप इसे लंच में खाते हैं और सिर्फ लंच में। पंद्रह बजे के बाद सेवा समाप्त हो जाती है और बारबेक्यू की स्वादिष्ट गंध सड़कों से गायब हो जाती है। साल भर पसलियों को ग्रिल करें। पकवान सूअर के मांस से दो तरह से बनाया जाता है और आमतौर पर पतली पसलियों का उपयोग किया जाता है। आप जमे हुए बारबेक्यू पसलियों का भी उपयोग कर सकते हैं, जो फ्रीजर में पाए जा सकते हैं। पसली के आधे हिस्से को पतली स्लाइस में काटा जाता है और ग्रिल किया जाता है, जबकि बाकी को पीसकर छोटे मीटबॉल में बनाया जाता है। इन्हें ग्रिल ग्रेट पर भी ग्रिल किया जाता है, जहां बंस को बीच में सैंडविच किया जाता है। जब मांस तैयार हो जाता है, तो उन्हें मछली सॉस, सिरका, मिर्च, नींबू और चीनी से बने मीठे और खट्टे सॉस में डाल दिया जाना चाहिए। इस अद्भुत संयोजन के बिना व्यंजन समान नहीं होगा। मीठी और खट्टी चटनी फैटी रिब मीट के खिलाफ एकदम सही है। लेकिन जड़ी बूटियों को मत भूलना, वे वियतनामी भोजन में नितांत आवश्यक है। यह आमतौर पर धनिया और बीन स्प्राउट्स होते हैं जो लागू होते हैं।
आप चाहें तो पुदीने का इस्तेमाल कर सकते हैं। पार्क में बारबेक्यू। जैसा कि यह असली स्ट्रीट फूड है, हम अनुशंसा करते हैं कि आप इसे अपनी उंगलियों से खाएं। यदि आप इस भोजन को पार्क में ले जाने जा रहे हैं, तो आप लेट्यूस के पत्तों में नूडल्स, मांस और जड़ी बूटियां डाल सकते हैं। अधिमानता रोमानो लेट्यूस। सॉस खत्म करें और जड़ी बूटियों और सलाद के पत्तों को अपने अपने बक्सों में रखें। आप नूडल्स को पहले से पका सकते हैं। मांस को एक छोटे से पोर्टेबल ग्रिल पर ग्रिल करें। वास्तव में बन-चा के लिए छोटे ग्रिल एकदम सही है। मांस अंगारों के करीब आता है और बिल्कुल स्वादिष्ट ग्रिल का स्वाद देता है, जो मांस के स्लाइस और मीटबॉल दोनों में होना चाहिए। हम बन-चा के लिए एक बड़ा हुर्रे सुनते हैं, जो ईस्टर के समय गर्मियों का सबसे अच्छा बारबेक्यू है। ग्रिल पर कुछ नया ट्राई करें और ट्रेंडी वियतनामी बारबेक्यू फूड बन-चा बनाएं। आपको चार लोगों के लिए इसकी आवश्यकता है। हड्डियों के बिना एक किलो बारबेक्यू पसलियां और कसम या उससे अधिक। एक प्रकार का अचार। आधा डीएल फिश सॉस। पांच हरे प्याज पतले कटे हुए। तीन लहसुन की कलियां बारीक कटी हुई। एक बड़ा चम्मच सोया सॉस। एक छोटा चम्मच पिसी हुई काली मिर्च। खट्टा मीठा सॉस। दो बड़े चम्मच फिश सॉस। चावल के सिरके के पांच बड़े चम्मच। तीन छोटे चम्मच चीनी। एक डीएल पानी। एक लाल मिर्च कटी हुई। दो लहसुन की कलियां बारीक कटी हुई। एक बड़ा चम्मच नींबू का रस। सेवई चावल नूडल्स का एक पैकेट। बीन स्प्राउट्स का एक पैकेट या शुगर स्नैप मटर। एक बर्तन धनिया। पॉट पुदीना। आपने ऐसा किया है। चरण एक। सुअर का मांस पसलियों को आधा में काटें। एक को महीन लोई में पीस लें। आप इसे हाथ से, फूड प्रोसेसर में या मीट ग्राइंडर में कर सकते हैं। यदि आप बारबेक्यू पसलियों का उपयोग करते हैं, तो किसी न किसी किनारे को हटा दे और आधा मांस पीस ले। चरण दो। छोटी गेंदों को पिंग पोंग गेंदों के आकार का बनाएं। मीटबॉल को दबाएं ताकि वे हॉकी पक की तरह दिखें। स्टेप तीन। मैरिनेड बनाएं और मीट बॉल्स और बाकी मीट स्लाइस को मैरिनेड में दो घंटे के लिए फ्रिज में रख दें। स्टेप चार। सॉस बनाएं।
सुनिश्चित करें कि चीनी सिरके में घुल जाए। स्टेप पाँच, नूडल्स पकाएं। स्टेप छः, सलाद और हर्ब्स को धो लें। स्टेप सात, मीट को मैरिनेट से बाहर निकालें। पोर्क स्लाइस को ग्रिल करें। मीटबॉल को एक डबल ग्रिल में ग्रिल किया जाता है। आप इसे एक निश्चित आकार के अधिकांश किराने की दुकानों में खरीद सकते हैं। चरण आठ, फिर नूडल्स, चीनी मटर और जड़ी बूटियों के साथ एक प्लेट में रखने से पहले मांस को सॉस में डुबो दें। अधिक विस्तृत जानकारी के लिए एशियाई केक या यूरोपीय केक बनाने के बारे में कृपया अपनी जानकारी छोड़ दें और निःशुल्क परामर्श सहायता प्राप्त करने के लिए नीचे सदस्यता ले बटन पर क्लिक करें। McDonield's के इस पॉडकास्ट को सुनने और उसका अनुसरण करने के लिए धन्यवाद। मुझे उम्मीद है कि आप अगले वीडियो से सुनेंगे। शुभकामनाएं। McDonield's पॉडकास्ट 29 मार्च 2023।